हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की internet की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं अगर आपके मोबाइल फ़ोन का internet nahin chal raha hai तो। ठीक है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए आपके वीडियो को हम <coughs> स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपका मोबाइल फ़ोन का अगर internet अगर नहीं चल रहा है ना, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। देखिए, सबसे पहले आपको ये कंफर्मेशन करना है कि जो आप अपने फ़ोन का internet का रिचार्ज करवाते हैं ना, उसे आपको चेक करना है कहीं वो ख़त्म तो नहीं हो गया। कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन का internet का रिचार्ज ही खत्म हो जाता है, जिसके कारण मोबाइल फ़ोन का internet नहीं चलता है। ठीक है ना, आपको सबसे पहले ये कंफर्मेशन करना है। अब देखिए, इसके बाद आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन की ना एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। ठीक है, सेटिंग पेज के अंदर आपको ना ये SIM card and mobile network का ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अंदर आपको अपने फ़ोन की सिम सेलेक्ट करनी है। इसके अंदर आपको ना ये एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन टैप करना है। इसका अगला पेज ये एपीएन का होता है। इसमें आपको नीचे की साइड ये रीसेट पे टैप टैप करना है। नीचे आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है, ये देखिए रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। इस तरीके से आपको ना मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन का जो internet nahin chal raha hai ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना, अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रिबूट करना है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ये पेज आता है, इस पेज में आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाता है, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाता है। रिबूट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिबूट करने से। ठीक है, अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको करना ये है कि मोबाइल फ़ोन को आपको है ना नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना, कभी कभार ये ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन का जो internet होता है वो चलता नहीं है। ठीक है, तो मोबाइल फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग है उसे रीसेट करने के लिए आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। ठीक है ना, आपको नीचे की साइड एक ऑप्शन शो हो जाएगा, ये देखिए reset wifi mobile and Bluetooth, इसे टैप करना है। तो आपका ये जो तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग आपकी मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको इसे नीचे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में ओके पे टैप करना है। आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके फ़ोन का जो internet nahin chal raha hai ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते, या फिर कभी फ़ोन में अपडेट आ जाता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं होता है ना, तो इससे हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आप चेक कैसे करेंगे। देखिए सबसे पहले आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन का internet आपको चालू कर लेना है। ठीक है, इसके बाद आपको फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है।
सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये अबाउट फ़ोन के सामने अगर इस तरीके का ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन का जो internet nahin chal raha hai ना, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना यह है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, रीसेट या फिर फैक्ट्री रीसेट, इन दोनों में से एक लिखना है। आपको नीचे फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। फैक्ट्री रीसेट के इस पेज में सबसे नीचे आपको इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है, इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन का जो internet nahin chal raha hai ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन का जो internet nahin chal raha hai ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।